ये बात आपको कोई नहीं बताने वाला कि एजेंट को एक रुपए दिए बिना यूरोप के सबसे अमीर देश Luxembourg में कैसे नौकरी की जा सकती है। बिना एजेंट के, बिना एक रुपए दिए, बिना किसी मीडिएटर के, यूरोप का सबसे महंगा देश। तो दोस्तों, अगर आप इंग्लिश बोलना जानते हैं, पढ़े लिखे हैं, तो Luxembourg में वेयर हाउस की जॉब आपका इंतज़ार कर रही है। इस वीडियो में बने रहिए अगर आपको इंटरेस्ट है तो। दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपका साथी, आपका दोस्त। मेरा नाम है PRIYANSHU JHA। दोस्तों, आप सभी ने मुझे कमेंट में लिखा, मैसेज में लिखा कि साहब हम Luxembourg में जाके नौकरी करना चाहते हैं और Luxembourg में जाके काम करना चाहते हैं, तो क्यों ना आप Luxembourg की नौकरी के बारे में वीडियो बनाएं। अब जितने भी लोग Luxembourg के बारे में वीडियो बनाते हैं उनका मकसद होता है कोई ना कोई पैकेज सेल करना, मतलब कि कोई ना कोई सर्विस, कोई ना कोई कोर्स या फिर कोई ना कोई सीवी बनाने का प्रोग्राम। मैं आपको मुफ्त में Luxembourg में नौकरी कैसे ढूंढी जा सकती है वो बताने वाला हूँ, पूरी प्रोसेस और साथ ही कंपनियों के नाम भी कि कौन सी कंपनियां आपको हायर करने वाली हैं, साथ में रिक्रूटमेंट एजेंसीज के वेबसाइट और उनके इंफॉर्मेशन भी मुफ्त में। हाँ, मेरी फीस एक छोटी सी है कि आप इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब तो आपने कर ही लिया होगा। बस एक चीज़ ज़रूर याद रखिएगा कि ये मेरी रिसर्च है जो कि मैंने भी ऑनलाइन की हुई है। अगर मुझसे कोई गलती हो तो क्षमा कीजिएगा, थोड़ी सी अपनी मेहनत भी ज़रूर कर लीजिएगा, अपनी जिम्मेदारी से ही इस विषय पे आगे बढ़िएगा। तो हम आज बात करते हैं Luxembourg में नौकरी कैसे पाएं, वेयरहाउस की नौकरी और कितनी तनख्वाह है, क्यों Luxembourg जाना चाहिए और जाने की प्रोसेस क्या है, वीज़ा की कॉस्ट क्या है, कंपनियों के नाम, जॉब देने वाली रिक्रूटमेंट एजेंसीज के नाम, सब कुछ मुफ्त में। अच्छा, इसकी खास बात और ये भी है कि आप अपने परिवार को साथ में लेकर के जा सकते हैं और परिवार को साथ ले जाने का मतलब यह है कि आपके स्पाउस को भी काम करने की अनुमति मिलेगी और अगर आपके स्पाउस को काम करने की अनुमति मिलेगी तो आपके इनकम हो जाएगी डबल। दूसरी खास बात आपको पता है Luxembourg की क्या है, वो ये है कि वहाँ पे फ्री एजुकेशन मिलती है। हालांकि कई यूरोप के देशों में मिलती है पर Luxembourg में भी मिलती है, शानदार आपके बच्चों के लिए। और अगली बात जो कहीं नहीं है वो ये है कि Luxembourg में फ्री पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, बस, ट्राम, ट्रेन, जो भी सब चीज़ें हैं सब कुछ मुफ्त हैं। तो Luxembourg इन चीज़ों के कारण में बड़ा ही शानदार है। Luxembourg की जो औसत आमदनी है, औसत सैलरी है, वो लगभग 6000 यूरो पर मंथ है। आप गुणा कर लीजिएगा रुपए में। अगर आप सोचेंगे कि 6000 हमें मिलेंगे, कोई बात नहीं दोस्त, जो न्यूनतम सैलरी है वो भी 2570 यूरो, 570 यूरो पर मंथ है अनस्किल्ड लेबर के लिए भी, कम नहीं होता ये। जरूर याद रखिएगा कि Luxembourg में हाई टैक्स भी है। हालांकि शुरू के 12 या तेरह हज़ार यूरो तक कोई टैक्स नहीं देना है, उसके बाद टैक्स भी देना होता है, साल की इनकम की बता रहा हूँ मैं आपको, तो टैक्स कैलकुलेटर से भी कैलकुलेट कर लीजिएगा आप। एक बात ज़रूर नेगेटिव है Luxembourg की, वो है कि यहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत महंगी है। हो सकता है महंगी होना अच्छी बात है, लगभग लगभग जर्मनी के बराबर, मतलब जर्मनी के बर्लिन के बराबर कॉस्ट ऑफ लिविंग है। स्विट्ज़रलैंड से थोड़ी सस्ती है। तो क्या फ़ायदे की बात है? देखिए, हम कहीं भी नौकरी करते हैं, हम एक जगह में नौकरी करते हैं, मान लीजिए हम भारत के दस हज़ार रुपये कमाते हैं, हम अपना पेट काट के कम पैसे खर्च करके हम पाँच हज़ार रुपये बचा लेते हैं। वैसे ही Luxembourg में आप अगर मेहनत करते हैं और आप ढाई हज़ार यूरो कमाते हैं और ढाई हज़ार यूरो कमाने के बाद में बड़ी मुश्किल से, बड़ी कठिनाई से रहने के बाद भी अगर हज़ार डेढ़ हज़ार यूरो बचा लेते हैं महीने के, तो आप अगर आप भारत में अपने परिवार को बेचते हैं, भेजते हैं तो कितना हो जाएगा वो। तो आप ये ज़रूर समझिएगा कि जो पैसे आप कमा रहे हैं, कष्ट तो आपको उठाना पड़ेगा, महंगी कॉस्ट ऑफ लिविंग भी है, लेकिन उसके बावजूद अगर वो पैसे बचाने के बाद अपने परिवार को भेजते हैं तो वो पैसे काफ़ी हो जाते हैं। तो इस तरीके से इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। Luxembourg में अगर आप वेयर हाउस के सिंपल जॉब करते हैं, सिंपल जॉब में मतलब गुड्स को पिकिंग है, पैक करना है, शॉर्ट करना है, अगर वेयर हाउस के ऐसे सिंपल जॉब भी अगर आप करते हैं जिसमें भाषा की कोई विशेष ज़रूरत नहीं है, इंग्लिश बेसिक आती है तो भी काम चल जाएगा, तो भी लगभग ढाई हज़ार यूरो आप पर मंथ कमा रहे होते हैं इस छोटे से काम के लिए भी। अगर आप फोर लिफ्ट ऑपरेटर का काम करते हैं तो भी आपकी सैलरी ढाई हज़ार से तीन हज़ार यूरो पर मंथ की हो सकती है। और अगर आप इन्वेंट्री मैनेजर बन जाते हैं, आपके पास अनुभव है या वहाँ पे पहुँच के थोड़ा प्रमोशन पा जाते हैं, तो आपको लगभग लगभग साढ़े तीन हज़ार से साढ़े चार हज़ार यूरो की महीने की सैलरी आपको मिल सकती है। और जानते हैं काम क्या होगा इन्वेंट्री मैनेजर का? स्टॉक के लेवल मेंटेन करना, ऑर्डर करना, डॉक्यूमेंटेशन के काम करना, कंप्यूटर से और चीज़ों को मैनेज करना। अगर आप शिपिंग एंड रिसीविंग क्लर्क के रूप में काम करते हैं तो लगभग ढाई से तीन हज़ार यूरो के आसपास की तनख्वाह आपको मिल सकती है। काम क्या करना होगा? Handling incoming and outgoing goods, उन्हें मैनेज करना, उनके डॉक्यूमेंटेशन तैयार करना, लॉजिस्टिक के सभी कागज़ों को तैयार करना। अगर आप वेयर हाउस सुपरवाइज़र बनते हैं तो तीन हज़ार से तीन हज़ार आठ सौ यूरो पर मंथ की सैलरी भी आपको मिल सकती है। वेयर हाउस मैनेजर चार हज़ार से पाँच हज़ार यूरो पर मंथ की सैलरी भी कमा सकते हैं। और आपको पता है वेयर हाउस मैनेजर में क्या-क्या करना होता है। अनुभव की भी ज़रूरत है, शायद आप वहाँ पहुँच के अनुभव पा पाएँ या फिर अपने देश से आपके पास में इसका अनुभव हो।
तो आप समझ सकते हैं कि अनस्किल्ड जॉब से लेके स्किल जॉब तक बिना अनुभव के और अनुभव के साथ सब प्रकार की नौकरियां आपको Luxembourg में अवेलेबल हैं। डिपेंड है आपके पास में क्या है। आप मुझसे पूछेंगे कि हाँ मुझे सब कुछ पसंद है, मैं नौकरी करना चाहता हूँ, ये नौकरी देगा कौन? बताता हूँ। तो पेन कागज से नोट कर लीजिएगा, कंपनियों के नाम हैं Amazon, Cargolux, DHL, Kuehne Nagel, UPS, Arcelor Mittal, DB Schenker और ढेर सारी और भी कंपनियां हैं। आप अपने लिंक्डइन पे इन सभी कंपनियों के नाम लेकर के आप इन कंपनियों को अपना जो अपना सीवी सीधे भेज सकते हैं। इसके अलावा मैं कुछ रिक्रूटमेंट एजेंसियों के नाम भी आपको बता रहा हूं जिन पे आप जा करके अपनी प्रोफाइल अपलोड कर सकते हैं। Adecco Luxembourg, Randstad Luxembourg, Manpower Luxembourg, Kelly Service Luxembourg, Hays Luxembourg, Robert Half Luxembourg, Synergy Luxembourg, G O R H, Spring Professional, ये सभी रिक्रूटमेंट एजेंसी भी हैं जो कि इस वेयर हाउस जॉब के लिए हायर करती हैं। एक चीज़ ज़रूर याद रखिएगा, मैं इनसे कोई संबंध नहीं रखता हूँ। ये मेरी इंटरनेट की रिसर्च है, किसी को भी कोई पैसे न दें और अपनी ज़िम्मेदारी से ही आप आगे काम करें। मैंने भी आपकी तरह इंटरनेट पे रिसर्च की है और कोशिश की है कि आपके लिए जानकारी लेकर के आऊँ। तो आप सीधे, आपने मुझे कोई सीवी नहीं भेजना है, आपने मुझे कोई पैसे नहीं देने हैं, सिर्फ लाइक और शेयर करना है इस वीडियो को और सब्सक्राइब करना है और आप इन कंपनियों से सीधे बात कर सकते हैं। लिंक्डइन सबसे अच्छा है, इन कंपनियों की साइट पे डायरेक्ट डायरेक्ट जाके आप उन पे अप्लाई करें या फिर इन रिक्रूटमेंट एजेंसीज़ के पास में भी आप जा सकते हैं। लेकिन मेरा इनसे कोई संबंध नहीं है, मैंने सिर्फ इंटरनेट पे रिसर्च करके आपको बताई है ये बातें। क्या कोई जॉब बोर्ड्स या कोई पोर्टल है क्या? उनके नाम भी बताता हूँ आपको। पहली साइट है जॉब्स डॉट एल यू, दूसरी साइट है मूवी जॉब्स, तीसरी साइट है इंडीड Luxembourg, चौथी साइट है मॉन्स्टर Luxembourg, पांचवी साइट सबकी जानी पहचानी LinkedIn, jobs finder dot L U, jobs dot L U, the Luxembourg public employment service and Eures Luxembourg. Visa की क्या कॉस्ट है? इसे डी वीज़ा कहा जाता है और इसकी कीमत है 80 यूरो। अगर आप अपने पार्टनर या अपने स्पाउस को ऐड कर रहे हैं तो 80 यूरो आपको एम्बेसी को और देने होंगे। अगर बच्चे साथ में हैं तो 38 यूरो, 38 यूरो आपको और एम्बेसी की फ़ीस देनी है। डी वीज़ा कितने दिनों के लिए वैलिड होता है? आमतौर पे ये एक साल के लिए वैलिड होता है, पर कभी-कभी ये 5 साल के लिए मिल जाता है। अगर 5 साल के लिए मिल जाता है तो आप फिर रेसिडेंसी की तरफ भी बढ़ सकते हैं और आगे अपनी ज़िंदगी को और संवार सकते हैं। भाइयों, मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपके काम आया होगा। अपने पेन कागज़ से इन सभी जानकारियों को लिखिएगा। जब भी आप अप्लाई करें, किसी एजेंट की ज़रूरत नहीं है। इन कंपनियों के कंपनीज़ के पास में जाएं, इन कंपनीज़ के लिंक्डइन पे जाएं, वहाँ अप्लाई करें, या फिर इनकी साइट, मैंने जो साइट्स बताए हैं इन पे जाएं। किसी एजेंट की ज़रूरत नहीं, सीधे अप्लाई करें। मेहनत करेंगे, दस जगह अप्लाई करेंगे, काम हो जाएगा। ऊपर वाले पे भरोसा रखिए, अपने आप पे भरोसा रखिए, अपने एबिलिटी पे भरोसा रखिएगा। किसी एजेंट को कोई रुपए देने की ज़रूरत नहीं है, मुझे सीवी भेजने की ज़रूरत नहीं है और न ही मुझे कोई एक रुपये देने की ज़रूरत है। ये मैंने सिर्फ रिसर्च की है ताकि आप सभी को एक जानकारी मिले और आप सीधे कैसे इन सब चीज़ों के लिए अप्लाई कर सकें। कोई विशेष आपको पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है, इंग्लिश आप जानते हैं बेसिक, तब भी आप काम करते हैं। वेयर हाउस का काम है, अनस्किल्ड वर्कर का भी काम है, अगर आपके पास स्किल है तो भी काम है, एक्सपीरियंस है तो भी काम है, अनएक्सपीरियंस है तो भी काम है। थोड़ा आपको कंप्यूटर पे, लिंक्डइन पे थोड़ा सा एक्टिव होना ज़रूरी पड़ेगा। आपको भी पता है विदेश जाना है तो ये सभी चीज़ें हमें करनी ही पड़ती है, ये सभी चीज़ें सीखनी होती है। मुझे लगता है अगर आप Luxembourg पहुँच जाएंगे तो एक बार आपको जीवन में नया रास्ता दिखेगा। कुछ साल वहाँ काम करेंगे, इतने पैसे कमा पाएंगे कि वापस आके भी अपने परिवार को सेट कर सकते हैं या फिर आगे भी वहीं पे रह सकते हैं। मतलब जीवन में एक बड़ा ब्रेक। तो हर आदमी मुझसे पूछता था Luxembourg की वीडियो बनाओ, Luxembourg की जानकारी दो। मैंने कोशिश की है, मुझसे अगर कोई गलती हो तो क्षमा कीजिएगा, अपनी जिम्मेदारी से ही इस विषय में आगे बढ़िएगा। आप और मेरे वीडियो में और क्या जानना चाहते हैं, किस सब्जेक्ट पे वीडियो चाहते हैं, मुझे कमेंट में नीचे लिखिएगा। मैं कोशिश करूंगा मैं आपके लिए वो जानकारी ढूंढ सकूं। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, दसवीं दानिया, चाओ चाओ।